हेलो फेंट्स वेलकॉम बेक टू माई चैनल फेंट्स क्या आपकी एडिया बहुत ज़्यादा फट गई है और एडिया फटने की बाद वहाँ पे या तो ब्लैकनेस आ गई है या वहाँ की स्किन एकडम से वाइड वाइड होकर कुर्दरी हो गई है यानि कि वहाँ पे बहु हमेशा के लिए वहाँ से डैट स्कीन को हटाकर एकडम से एडियो को ऐसे सौफ्ट और मुलायम बना देगा कि आपने कभी सोचा भी नहीं होगा आप चाहे उम्र के किसी वी दोर से गुजर रहे हो अगर आप अपने एडियो के एकडम से सौफ्ट और मुलायम बनाना चाहत तो एक बार इस नुस्खे का जरूर यूज कीजिए बहुत ही एजी नुस्खा है और मात्र दो चीजों के जरिये ही आप हमेशा के लिए फटी एडियों से छुटकारा पा सकते हैं तो चले शुरू करते हैं आज के इस नुस्खे को लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल को सब पर नहीं है तो प्लीज गई जल्दी से जल्दी मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिजिए इसे बनाने के लिए आपको लेना होगा लैमन यहां पर आपको आधा नीवू लेना है और दूसरा आपको लेना है तूथ पेस्ट आप फेंट्स किसी भी कंपनी के तूथ लगाईए और उसके बाद लैमन की जरिये आप इसकी मसाज अपनी फटी एडियो वाली स्किन पर कीजिए इस मसाज को आपको लगबख 10 मिनिट तक करना होगा और मसाज आपको ऐसे ही नहीं करनी है नीवू को आप हलका सा दबाईए और इसके रस को निकाली और उसके बार आप मसाज कीजिएगा बीच बीच में फ्रेंट्स आप नीवू के रस को धीरे धीरे दबाते रहे और नीवू को रस आपकी डैट स्किन के अंदर जाएगा आपकी जो एडिया फट गई है वहाँ पी गंदगी भर गई है उसे तेजी से फुलाएगा और महां से बाहर निक करते रहेगा और अगर आपका तूथ पेस्ट कम होता जाएगा तो आप और तूथ पेस्ट लगाते रहेगा इसके जरीए आपकी डैट स्किन हमेसे के लिए खतम हो जाएगी तो फ्रेंट्स अगर आप भी अपने फटी एडियो से छुटकारा पाना चाते हैं तो एक बार जरूर यूज करके देखिए ये इतना फायदे मन्त है कि आपको यकीन नहीं हो पाएगा यकीन करने के लिए आप एक बार इसका जरूर यूज कीजिए तो फ्रेंट्स ये था आज का मेरा वीडियो आज के वीडियो में इतना ही वीडियो अच्छा लगे तो जल्दी से वी